है है गाईस अगर आपको बहुत अच्छी गन Okay है तो यह वेडियो आपके लिए पिल्कुल भी नहीं है यह वेडियो सनके लिए है जो सश्थी गन्स साта है थोड़ग के लिए गण चाहते हैं तो यह गन þेरी इस वेडियोत Bis और आज जो गन लेकर के मैं आप सभी के लिए हूँ नाइटीन एलेवन एरसोफ्ट स्प्रिंग पिस्टिल और यह गन के लिए है पहले मैं वह बतायता हूँ आप लोग क्लियर है वी विल बी ऑन दे सेम पेज यह उनके लिए है जो गन की सेप में चाहिए होता है उनको लाइ करना पड़े उनको ब्रेक बैरल जिनको नहीं चाहिए यह उनके लिए है खेजिनको लाइटच नहीं छाहि pharmacist कर सकते हैं और अप इस्संत्र टार्केट कर सकते हैं और फिसके बारे मैं पूरा बताओ सब्सक्राइब कर लिए और बैल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आप इस चैनल पर कोई नया वीडियो आए तुमको आपडेट्स मिलते रहें इससे पहले जो लोग सिर्फ से खरिंदर आते बिना इसके रिव्यू देखिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ इस प सामके 6 वे तक दो गाइस यह है क्या यह प्लास्टिक की गन है यह यह मैटल की नहीं है प्लास्टिक की है बट इसका लुक काफी अच्छा आप जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर इसके आगे लेजर लगा हुआ है बट इसके अंदर बैटरी जो है जाता टाइम आपको जो मिलेगा वो नहीं रहेगा अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर एक लेजर है टाइकर प्रैक्टिस के लिए तो यह वीडियो वगरह में अच्छा दिखता है बट जब आपके पास यह आएगा चांसे हैं कि आपके वाला में बैटरी ना हो तो अगर आप न आने वाला हूँ तो यह बहुत जादा हैवी गन नहीं है क्योंकि यह मेटल का नहीं है 156 ग्राम का है तो यह थोड़ा सा लाइट है और मैं इसकी लेंथ बतायता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि इसका साइज कितना है और कैसा है तो इसका साइज आप देख सकते हो 17 सेंटिमेटर है यहां से इसके बैक तक और उपर से लेकर के नीचे तक रफली 11 सेंटिमेटर तो यहां से यहां 17 सेंटिमेटर यहां से यहां 11 सेंटिमेटर यह हाथ में छोटा मैसूस नहीं होता बट यह काफी बड़ा भी नहीं है तो यह थोड़ा सा यह आप देख सकते हैं सामने लेजर लाइट है जो इसको बहुत अच्छा लुक देता है और यह पुल बैक होता है इस लोड़ेड आप से फार कर सकते हो यह सामने इन्होंने रेड इसलिए किया बेभी एरसोफ्ट के लाउग के जो रूल है उसके विए से आप जैसे यूज करना चाहेंगे तो अब इसके उपर लगा करके हे यूज करेंगे तो यह है गाईस प्राइस इसका लाइटर से सस्ता है पाप समझ सकते हो एक अच्छा एकनोशा है फ्र्वर कर सकते हो दूसरा यह दिखने में जिसे लाइटर से जो लोग खरीते हैं सिफ वो लोग इसे खरीज सकते हैं लाइटर में गन बॉक्स नहीं आता है इसके अंद्रा मुल्टिवर्ड फार कर सकते हो अगर आप चाहे तो तो तीन साल से अब बच्चे से खेल सकते हैं बागी यह यह तीन तरह के गन होते हैं एक होता बहुत अच्छी गन जैसे कि हमारा वॉल तो अगर आप बेसीक बेसीक पैसा खर्टना चाहते हैं और यह वना बाइ तो दस इस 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 कैन बीए चॉइस आप इसे कलेक्शन के लिए भी रख सकते हो में भी सजाने के लिए ले सकते हो फारीं के लिए नहीं तो तस इट गाईस आई होप आपको वीडियो पसंद आया लाइक, कमेंट, सस्काइब, फेस्बूक पे फॉलो करना बूले, इंस्साग्राम पे फॉलो करना बूले, ओर्डर करने के लिए आप हमें वेबसाइट पे जाकर के ओर्डर कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं, airsoftgarindia at the8ofgmail.com पे, मैं आपसे मिलूंगा नेक्स वीडियो में, तिल then, have fun.